हाय एवरीवन, तो चलिए आज हम square root of exact square की बात करें। इसमें बताने की ज़रूरत नहीं कि कितना इंपॉर्टेंट हो सकता है। नाइन्थ टेंथ अलग अलग जब भी मैथ्स की बात आती है, कैलकुलेशन की बात आती है, तो ये चीज़ बहुत एक तो फैसिनेटिंग भी है। Square Root निकालना बड़ा मुश्किल होता है काम, है ना, लेंदी होता है। तो अगर कोई मेथड मिल जाए तो हम वैसे भी बहुत खुश होते हैं, ठीक है, और ज़रूरत भी है। तो इन दोनों के हिसाब से देखते हैं। तो कहानी स्टार्ट वहीं से होती है कि जैसा मैं आपको बताऊंगा कि अगर ये Square Root है तो उसका स्क्वायर कैसा होगा, Square Root ऐसा है तो उसका स्क्वायर कैसा होगा, वहीं से शुरुआत करते हैं। तो बेसिक फंडा पे जाते हैं, बेसिक स्ट्रक्चर पे जाते हैं कि well defined structure about the square root and square क्या हो सकता है। तो ऐसा कहोगे कि अगर ज़ीरो है तो स्क्वायर ज़ीरो जाएगा, बट वन है तो स्क्वायर भी वन जाएगा, लेकिन अगर Square Root टू है तो मतलब इसका स्क्वायर करना है तो डेफिनेटली फोर, थ्री है तो नाइन, फोर है तो सिक्सटीन, फाइव है तो ट्वेंटी फाइव, सिक्स है तो थर्टी सिक्स, सेवन है तो फोर्टी नाइन, एट है तो सिक्सटी फोर एंड नाइन है तो एटी वन एंड टेन है तो हंड्रेड। ठीक है, तो इसकी बात अभी हम नहीं कर रहे हैं, सिर्फ यहाँ से देखें तो क्योंकि बात ये ऑलरेडी कर चुके हैं, बाद में इसको हम लिखेंगे। पहले इतने की ऑपरेशन पे चलते हैं, हो क्या रहा है। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर भाई साहब वो कोई भी नंबर, कोई भी नंबर जो ज़ीरो पे ख़त्म हो रहा हो उसका जब स्क्वायर करेंगे तो वो ज़ीरो ही होगा, मतलब वो ज़ीरो से शुरू हो रहा होगा। वन तो वो वन से शुरू हो रहा होगा, टू तो फोर। कहने का मतलब अब यहाँ से सोचो कि अगर मैं कहूँ स्क्वायर और कहूँ Square Root, देखिएगा अगर मैं कहूँ स्क्वायर एंड मैं कहूँ Square Root, तो भाई साहब स्क्वायर में तो यही मिल रहा है। तो स्क्वायर में अगर स्क्वायर का यूनिट प्लेस, अगर स्क्वायर का यूनिट प्लेस ऑलवेज ज़ीरो है तो भाई साहब Square Root पे भी यूनिट प्लेस ज़ीरो ही होगा। यहाँ पे भी यूनिट प्लेस की बात कर रहे हैं, यूनिट प्लेस ये भी ज़ीरो ही होगा। लेकिन अगर स्क्वायर का यूनिट प्लेस वन है तो Square Root वन होगा। देखना ध्यान से समझना, अगर वन है तो वन होगा। अब देखना ध्यान से समझते जाना कि भाई हम यहाँ पे Square Root की बात कर रहे हैं, तो ये स्क्वायर है, ये क्या है, स्क्वायर है, तो Square Root में क्या क्या हो सकता है। तो जरा सा सोचिए कि वन है तो यहाँ पे लिख दिया, लेकिन एक और जगह पे वन आ रहा है एटी वन में भी, तो यूनिट प्लेस ऑफ स्क्वायर अगर फिर से वन एक और जगह आता है तो ये नाइन भी हो सकता है। कैसे लिखा समझ आए? एग्जैक्टली अब फोर की बात करते हैं, ठीक है, फोर है तो Square Root का यूनिट प्लेस टू हो सकता है, और जरा ढूंढ लेते एट भी हो सकता है, टू एट दोनों पॉसिबल है। अब हम बात करते हैं नाइन की, तो नाइन है तो थ्री, और कहीं नाइन है क्या, ढूंढ ले ढूंढ ले, यस है तो सेवन, नाइन है तो थ्री सेवन, क्योंकि अगर नाइन है तो थ्री का स्क्वायर भी शुरुआत होगा नाइन से, सेवन का स्क्वायर भी शुरू होगा नाइन से, लाइक फोर्टी नाइन। अब अगर हम बात करते हैं आगे ढूंढे तो नाइन, देखो ध्यान से समझना, फिर क्या आ गया, सिक्स आ गया। अगर हम सिक्स देखें तो अगर सिक्स की बात करें तो फोर या फिर सिक्स, क्योंकि अगर फोर देखना फोर का स्क्वायर तब भी सिक्सटीन, सिक्स का स्क्वायर तब भी थर्टी सिक्स, यूनिट प्लेस सिक्स ही बचेगा। तो देखो हमने सिक्स भी ढूंढ लिया। अब नाइन की बात करते हैं। अब हम अगर नाइन की बात करते हैं तो देखना नाइन में नाइन सॉरी नाइन ऑलरेडी लिख चुके हैं, तो देखो आपने zero one four nine six लिख दिया, एक और होगा कोई फाइव, तो फाइव होगा तो फाइव ही आएगा। मुझे लगता नहीं कि इसमें कोई प्रॉब्लम होगी। टेक होम पॉइंट क्या है यहां से कि अगर जिसका भी हमें Square Root निकालना है, अगर उसके यूनिट प्लेस पे ज़ीरो है तो आंसर के यूनिट प्लेस पे ज़ीरो ही होगा, ये पक्का है। अगर स्क्वायर जिसका Square Root निकालना है यूनिट प्लेस पे वन है तो आंसर में या तो यूनिट प्लेस वन होगा या तो नाइन होगा। डुअल four two eight nine three seven six four six five five, इतना याद रखना। अब मैं टेक्निक बताता हूं, समझाता हूं, इसको सोचते जाइएगा, समझते जाइएगा, काम बन जाएगा। इसके पहले बस मैं ये कहता हूं कि अगर टेन होता तो तुम हंड्रेड लिखते, ट्वेंटी होता तो फोर हंड्रेड लिखते, थर्टी होता तो नाइन हंड्रेड। सिमिलरली यूं मुझे लगता नहीं कि कोई भी दिक्कत होनी चाहिए, ठीक है। अगर ये हंड्रेड होता तो ठीक है, यहां तक तो समझ आ रही बात, लिख दिया आपने, बस बहुत सिंपल सी चीज़, इतनी सी चीज़ अगर आपके दिमाग में है तो परफेक्ट स्क्वायर के रिजल्ट लिखने में कोई परेशानी आएगी नहीं, ठीक है। एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं, वहां से कहानी शुरू करते हैं। एक परफेक्ट स्क्वायर ढूंढना पड़ेगा हमें, तो फाइव वन एट फोर, आप देखो यूनिट प्लेस को, यूनिट प्लेस स्क्वायर का चार है, तो यूनिट प्लेस पे अगर फोर है तो रिजल्ट जो होगा वो या तो टू होगा या तो एट होगा, या तो टू होगा या तो एट होगा।
फाइनल रिजल्ट नहीं, unit place of the square root या तो 2 होगा या तो 8 होगा, इससे अलग कुछ हो ही नहीं सकता। कहने का मतलब we have two choices, 2 या 8, वो भी यूनिट प्लेस। इधर का मामला बाकी है अभी, मतलब दो चीजें अभी रह गई कि आपने एक यूनिट प्लेस के दो ऑप्शन निकाल लिए, ठीक है, और दूसरा पोजीशन क्या होगा वो नहीं पता हमें, ठीक है जी। अब जरा अपना दिमाग दौड़ाएंगे। अगर आप कहो कि 5184 ये किधर लाई करता है उस चार्ट में, परफेक्ट स्क्वायर की बात करें तो ये यहां पे आ रहा होगा। This number lies between 4900 and 6400, मतलब ये जो Square Root है ये डेफिनेटली 70 और 80 के बीच में होगा। मतलब ये नंबर 70 स्क्वायर और 80 स्क्वायर के बीच में कोई है, क्योंकि 70 स्क्वायर होता तो 4900 होता, 80 स्क्वायर होता तो 6400 होता, इसके बीच में कहीं आ रहा है। तो कहने का मतलब हमारे पास ये चॉइसेस हैं, क्योंकि ये तो पता लग गया कि 70 और 80 के बीच में हो, 70 और 80 के बीच में हो, और यहां से ये पता लग गया यूनिट प्लेस के नंबर के अकॉर्डिंग या तो 2 होगा या तो 8 होगा। अब आपको क्या करना है, जरा दिमाग लगाओ कि इन दोनों में से कौन सा सही है। अकर बकर नहीं कर सकते हम, क्या करेंगे, इन दोनों में से कौन सा सही है तो देखेंगे, हाँ ये नंबर जो है इसके क्लोज है, नंबर इसके क्लोज है, तो क्लोज वाला कौन है, 72 है। अगर उसके क्लोज होता तो उधर ले जाते, तो आंसर हमारा क्या होगा ये, मतलब 72, मतलब रूट 5184 72। और अब देखिए अगर हम एक नंबर लेते हैं जो 80 के क्लोज हो, तो एक स्क्वायर परफेक्ट स्क्वायर लेते हैं तो 6084 मान लो हमने लिया, इसका निकालना है, तो अगर 6084 का कैलकुलेट करना है तो हम क्या, अच्छा 6084 ठीक है जी, 4 यूनिट प्लेस के अकॉर्डिंग हमारे पास दो ऑप्शंस बन रहे हैं, मतलब वी शुड हैव 2 और 8 एट द यूनिट प्लेस। अब हम 6084 की बात करें तो 6084 6400 के ज़्यादा क्लोज है, 6400 के ज़्यादा क्लोज है इन कंपैरिजन टू 4900। तो यहाँ से अगर देखेंगे तो ये 80 स्क्वायर के ज़्यादा क्लोज है, तो उसके ज़्यादा क्लोज है, मतलब 72 और 78 दो चॉइसेस थे हमारे पास, तो हमारा आंसर ये होगा 78 बस। तो इतना सा ख्याल रखना है, ये चार्ट सिंपल है, ये सबको याद है, ये सबको पता है, थोड़ी सी अवेयरनेस के साथ इसको पकड़ना है आपको, थोड़ी सी अवेयरनेस के साथ इसको पकड़ लेना है, तो ये हो जाएगा। अभी प्रैक्टिस कराऊंगा, चार्ट दे दूंगा, आपके पास पीडीएफ होगा, काम बन जाएगा कि हर एक टॉपिक के साथ क्या इंपॉर्टेंट जो, अ, डेटा है जो आपके पास दिमाग में होना चाहिए उसकी पीडीएफ लिस्ट आपके पास है, ठीक है। तो ये मेरे ख्याल से आपने कर लिया हुआ है, तो यहाँ तक समझ आए, आप मेरे साथ प्रैक्टिस जरूर कर लीजिए तो काम बन जाएगा, ठीक है। चलिए।